सब्सक्राइब नाउ और प्रेश दी बेल आइकन को स्पेन के एक छोटे से शहर में पैदा हुए थे उनकी एज 46 एर्स है अलवेरो को मनी हैस्ट के कैरेक्टर दी प्रोफेसर के नाम से आज हर कोई जानता है स्कूल की पढ़ाई खतम करने के बाद अलवेरो ने उनके होमटाउन से मशूर उनिवर्सिटी से इंजिनेरिंग के डिगरी हासिल की अलवेरो ने उनिवर्सिटी ओफ टैंपर से पोस्ट ग्रेजुएशन भी कम्प्लीट की अलवेरो मोर्टीज ने उनकी बचपन की दोस्त और फैशन डिजाइनर बलैसा क्लेमेट से शादी कर ली उनके दो बच्चे है जूलीट और लियॉन जो नॉन आइडेंटिकल ट्विन्स है बच्पन से एक्टर बनने का शौख रखने वाले अलवेरो मोर्टीज ने उनके करियर की शुरुआट टेलिविजन से की थी साल 2002 में अलवेरो ने हॉस्पिटल सेंट्रल नाम के एक स्पैनिश टेलिविजन सीरियल से उनके करियर की शुरुआट की थी साल 2007 में Elvaro ने टेलिविजन सीरियल Planta 25 में उनका सबसे पहला लीड रोल किया था जिसमें Elvaro Mortis ने एक ड्राइवर का रोल प्ले किया था Elvaro Mortis की एक्टिंग और स्टाइल को लोग पसंद करने लगे थे जिसके बाद उन्होंने स्पैनिश टेलिविजन में कई सारे सीरिज में काम किया साल 2017 में Elvaro को Money Heist सीरिज में लीड रोल प्ले करने का मौखा मिला Money Heist का पहला सीजन स्पैनिश टीवी पर लाँच किया गया था Money Heist सीरिज में Elvaro के लीड रोल दी प्रोफेसर को लोगों ने खुब पसंद किया और धेर सारा प्यार दिया इस सीरिज को लोग सिरिफ स्पैन में नहीं बलके पूरी दुनिया में देखने लगे और Elvaro के एक्टिंग और स्टाइल को दुनिया भर से प्यार मिला जिसके बाद उनकी फैन फॉलोइंग काफी ज्यादा बढ़ गई थी साल 2017 में नेटफ्लिक्स ने उनके प्लैटफॉर्म पर इस सीरिज को वर्ल्ड वाइड लॉंच किया और ये दुनिया के सबसे मशूर सीरिज में से एक बन गया टेलिविजन सीरियल और नेटफ्लिक्स सीरिज के इलावा अलवैरो मोटीज ने मूवीज में भी काम किया है साल 2007 की स्पैनिश फिल्म लोला ली पेक्यूला अलवैरो की सबसे पहली फिल्म थी ये मूवी बॉक्स ओफिस पर ज्यादा नहीं चल पाई साल 2018 में नेटफ्लिक्स फिल्म मिरैज में अलवैरो मोटीज ने लीड रोल प्ले किया था फिर उसी साल अलवैरो ने स्मॉल फूट नाम की एक स्पैनिश फिल्म में काम किया नेट्फ्लिक्स सीरीज मनी हाइस्ट के इलावा अलवेरो मोटीज ने और भी कई सारे सीरीज में काम किया है साल दोजार नीस में मूवी स्टार प्लस पे अल एमबैर के ड्रो नाम के एक सीरीज में अलवेरो मोटीज ने आसकर का लीड रोल प्ले किया है फिर उसी साल Amazon के सीरीज दवील आफ टाइम में भी Alvaro ने लीड रोल में काम किया है इसके इलावा साल 2021 में Alvaro ने और एक Spanish Television सीरीज में भी काम करने का कॉंट्रैक्ट ले लिया है वैसे तो Alvaro Mortis के पास कई सारे properties मौझूद है पर वो उनके बीवी और बच्चों के साथ Spain में उनके घर में रहते हैं Alvaro Mortis ने उनके जिन्दगी में काफी महनत और स्ट्रगल की है और आज वो इस मुखाम पर पहुंचे हैं आज Alvaro एक सीरीज में काम करने के पांच से दस करोण के बीच चार्ज करते हैं महंगे और लक्जेरियस चीजों का शौक रखने वाले Alvaro के पास आज कई सारे महंगे कार्स का केलेक्शन है Alvaro Maltese के कार केलेक्शन में Audi, BMW, Mercedes जैसे महंगे और लक्जेरियस कार्स मौझूद है तो दोस्तो ये थी Money Heist के कारेक्टर दी प्रोफेसर की लाइफस्टाइल वीडियो दोस्तो अगर वीडियो पसंद आया तो दिल से एक लाइक कर देना वैसे दोस्तो आप सब का Money Heist सीरीज में सबसे फेवरेट कैरेक्टर कौन सा है हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताना जाने से पहले और भी लेटस लाइफस्टाइल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल अकिन भी दबाद देना ताकि आपको हमारे लेटस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिले